एक सादू बवा थे एक सुग्गा रखे हुए थे और राद दिन उसको परहाते थे मिठो कहो सीताराम तो सुग्गा पढ़ता था सीताराम पढ़ते पढ़ते बारव बरस बीत गया सुग्गा तो तंग आ गया सीताराम पढ़ते पढ़ते मन में सोच रहा था सुग्गा कैसा भागाई बवाजी है रात दीन साम सवेरे सीताराम सीताराम परहाते परहाते हमारा दिमाग खराब कर दिया इबवाजी सुग्गा सोच रहा था तभी एक दूसरे संथ जी मौठ में आ गए मौठ में आये तो पहले वाले सादू जी ने इस सादू से कहा कि बवा आप जाएए सुग्गा को सीता राम परहाईए और मैं पंगत बनाता हूँ परहा के आईए दोनों मुर्ति असनान करेंगे भोजन करेंगे और विश्राम करेंगे सादू सोचा कि सादू बवा हमको तो हलके काम दिया भारी काम तो अपने ले लिया चले सादू बवा सुग्गा को सीता राम परहाने वहाँ से आए और सुग्गा से कहते हैं मिठो कहो सीता राम सुग्गा कहा ए बेकूप बारा बरस एक बबाजी हमारा दिमाग चाट गया सीता राम पढ़ाते पढ़ाते अब तू अब हागा कहां से आया है इस सीता राम पढ़ने से क्या होता है तो सादू कहा सीताराम परने से मानब भवसागर से पार होता है सुगगा कहा चुप देकूप कहां के बारा बरस सीताराम परते परते हम एक पिजरा से पार नहीं हो सके यह भवसागर पार करने आया कहा जाते हो की नहीं जाते हो मेरे नजर के सामने से जुठा साधू कहा सुगगा से ए मिठू तेरी बात मैं समझ गया तुमको आज तक कोई थियूरी का ग्यान दिया प्रेक्टिकल ग्यान नहीं दिया अगर प्रेक्टिकल ग्यान दिया होता तो अभी तक तु पिजरा से निकल गया होता आज मैं तुमको पिजरा से पार कर दूँगा सादू कहा सुग्गा कहा आज ही तेरा सदुवई मैं देख लूँगा सादू कहा ठीक है मैं जा रहा हूँ असनान करके मैं पंगत करूँगा बिस्राम करूँगा और साम में मैं नहीं आउँगा तेरा जो मालिक है साधू वही आएगा तुमको सीता राम परहाने तो तेरा मालिक जो साधू है उसको मैं देखा हूँ खराम पहने हुए वो खराओं पहन के आएगा तुमको सीता राम परहाने तु दूर से खराम के खटर खटर का आवाज सुन लेना और पिजरा में चित होके उलट जाना आँख दोनों बंद कर लेना लाख बबाजी कहे सीता राम एक बार भी नहीं बोल रहा आ ठीक है जाओ सादू जी चले गए साम में उसका मालिक आया खराम पहन के सुग़ा दूर से खराम के खटर खटर का आवाज सुन लिया पिजरा में चित होके उलट गया लाख बबाजी आया कहा मिठू कहो सीता राम मिठू कहो सीता राम सुग़ा तो उल्टा हुआ है पिजरा में आँख बंद है सादू आके पिजरा में देखा सादू सोच लिया सुग्गा की मिर्टू हो गई क्या पढ़ेगा सीता राम नौकर को कहा सादू बबाय जी सुनो सुग्गा मर गया इसको उधर ले जाओ पिजरा और सुग्गा को निकाल के फेक दो नौकर उठा के उधर पिजरा ले गया पिजरा का मुह खोला मुह बंद करने से मुक्ती मिली कि हला करने से कैसे मिली मुक्ती साहब कभीर बीजक से कहते है भूक भूक कुकुर मरी गया हूँ काज नएको सियार से भयू रात में गीदर कहां बोलता है जंगल में अब कुत्त कहां भूकता है गाओं में कुत्वा कीदर बाक्वेट है अगर भेट हो जाए तो या तो दुचार पठकन ही उशको देगा अना तो वो है तुछार पठकन इसको देगा भेट हो जाए तब लगिन भेट नहीं है गिदरवा बोल रहा है जंगल में अग कुतबा भूक रहा है गाउं में इतना दिन से भूकते भूकते मर गए इतना दिन से गाते गाते भमर गए भगवान रूपी कि दर से भेट उट है कि केवल भूख के मर गए जीवन भर कि दरवा से भेट है किदर है भगवान बो लाए लाए भगवान को हम भी माल लेते हैं अगर है भगवान तो कोई आदमी बोला के ले आए हम माल लेंगे भगवान किदर रहता है भगवान भगवान का घर किदर है मैं तो जानना चाहता हूँ भगवान हिंदू है कि मुसल्मान भगवान सीख है कि इसाई भगवान अवरत है कि मर्द भगवान गोरा है कि काला भगवान धनी है कि निर्धन भगवान छूत है कि अछूत भगवान इतना जूट का रोजगार चल रहा है इतना जूट का धंधा चल रहा है, भगवान भगवान करके सारे लोग बिकल होके मरने पर लगा हुआ है आज तक किसी ने भगवान को देखा नहीं मंदूओं कहा कोई लीला 24 अवतारन का कोई कहता तिर्थ कराने का कोई सतुआ चुरा पूरी ठकुआ खजूर लेके अर नगर नगर घूम रहा है भगवान के खोज में तिर्थ में दोर लगा रहा है मिला साहिब कबीर कहते हैं डगरिया भूल गई कहीं बिधी घर को जाओ डगरिया भूल गई यह सारे लोग कहां से आए इस धर्ती पर कहां से आए घर कहां है साहब कबीर ने पूछा कौन तुम्हारी जाती है क्या है तुम्हारा नाम कौन तुम्हारा इस्ट है कहां तुम्हारा ग्राम बोलिए कोई आदमी परिचाए दीजिए आपका नाम क्या है आपका घर कहा है आपकी जाती क्या है और आपके इस्ट कौन है बोलिए तो जरा परिचाए दीजिए तो कोई परिचाए दीजिए अपना परिचाए मालूम नहीं है, खाना जाना, पीना जाना, रोना जाना, हसना जाना, अपना जाना, पराया जाना, रूप्या जाना, पैसा जाना, घर जाना, द्वार जाना, राम को जाना, क्रिशन को जाना, ब्रम्हा को जाना, बिशन को जाना, जीला को जाना, ठाना को ज जाना देश को जाना बिदेश को जाना अज सब कुछ जाना और अपने आपको आज तक नहीं जाए आप कौन है आपका घर कहां है आप आये कहां से और आपका नाम क्या है आपकी जाती क्या है और आपके इस्ट कौन है इस परचे तो दीजिए कोई परिचाय मालूम नहीं है दूसरे के बारे में जाना लेकिन अपने बारे में आज तक कोई परिचाय और कोई जानकारी नहीं है बंद हुआ किसका भजन किया जाए